नमस्कार साथियों, Vedant Learning Point से मैं सुषमा आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करती हूं। आज मैं आप सभी को डीएलएड सेकेंड ईयर के फर्स्ट पेपर संज्ञान अधिगम एवं बाल विकास के इकाई नंबर दो से बचपन में अवधारणा निर्माण एवं चिंतन प्रक्रिया से अवधारणा निर्माण, अवधारणा निर्माण का अर्थ, अवधारणा निर्माण में होने वाली मानसिक प्रक्रियाओं के बारे में बताने वाली हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं अवधारणा निर्माण, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन। सामान्य रूप से किसी वस्तु या व्यक्ति के संदर्भ में हमारे द्वारा अवधारणा का निर्माण होता है। जैसे लड़के को देखकर तुरंत बता देते हैं कि यह लड़का है। इसी प्रकार आम के पेड़ एवं नीम के पेड़ में विभेद कर सकते हैं। हम सामान्य अवस्था में आम के पेड़ को नीम का पेड़ तथा नीम के पेड़ को आम का पेड़ नहीं कहते, क्योंकि इस संदर्भ में हमारे मस्तिष्क में एक निश्चित अवधारणा का विकास हो गया है, जो कि आवश्यकता के अनुरूप प्रकट होकर निर्णय करने में सहायता प्रदान करता है। जैसे एक दो वर्ष का बालक अपनी माँ को सरलता से पहचान लेता है तथा दूसरी स्त्री की गोद से अपने माँ की गोद में जाने का प्रयास करता है, क्योंकि अपनी माँ के प्रति उसने एक अवधारणा विकसित कर ली है। अवधारणा का अर्थ, अगर अवधारणा की परिभाषा भी पूछे तो आप प्रोफेसर एस के दुबे की अवधारणा की परिभाषा को लिख दीजिएगा। प्रोफेसर एस के दुबे की अवधारणा क्या है देखते हैं। अवधारणा तर्क, चिंतन एवं ज्ञान का वह परिणाम है जो एक बार विकसित होने पर आगामी चिंतन एवं निर्णय में महत्वपूर्ण भूमिका निर्वहन करती है। इसी प्रकार वॉशिंग एवं वॉशिंग ने भी अवधारणा को स्पष्ट करते हुए कहा है कि अवधारणा किसी देखी हुई वस्तु की प्रतिमा है। अवधारणा के निर्माण में मानसिक चिंतन, तर्क एवं अवलोकन का महत्वपूर्ण स्थान है। अवधारणाओं का निर्माण होने की प्रक्रिया में निरीक्षण, विश्लेषण, तुलना, पृथक्करण, सामान्य नियम एवं सिद्धांतों की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अवधारणा निर्माण में होने वाली मानसिक प्रक्रियाएं, mental processes in concept formation. अवधारणा अवधारणा निर्माण की प्रक्रिया अनेक प्रकार के तर्क एवं विचारों पर आधारित होती है। अतः अवधारणा निर्माण में होने वाली मानसिक प्रक्रियाओं का वर्णन निम्नलिखित रूप से किया जा सकता है। पहला है अवलोकन द्वारा अवधारणा निर्माण, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन बाय ऑब्जर्वेशन। जब हम किसी वस्तु या घटना को बार-बार देखते हैं तो उसके लिए हमारे मस्तिष्क में एक निश्चित अवधारणा का गठन हो जाता है।
जैसे बालक पक्षियों को उड़ते हुए देखता है तथा वह जानवरों को चलते हुए देखता है। इसके बाद उसके अवलोकन में जानवरों एवं पक्षियों में अंतर किया जाता है। जानवरों के चार पैर होते हैं तथा पंख नहीं होते, पक्षियों के दो पैर होते हैं तथा पंख होते हैं। इस प्रकार बालकों के मस्तिष्क में यह अवधारणा जन्म लेती है कि दो पैर एवं पंखों वाले पक्षी सदैव उड़ते हैं तथा जानवर नहीं उड़ सकते। दूसरा है विश्लेषण द्वारा अवधारणा निर्माण, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन बाय एनालिसिस। विश्लेषण द्वारा भी अवधारणाओं का निर्माण होता है। इसमें अनेक प्रक्रियाओं एवं निरीक्षण के मध्य संबंध स्थापित करके अवधारणा का निर्माण किया जाता है। जैसे एक छात्र किसी स्थान पर धुआं उठते हुए देखता है तो यह अनुमान लगा लेता है कि वहाँ आग है। जब जाकर देखता है कि वहाँ पर वास्तविक रूप में आग है तो वह अवधारणा विकसित कर लेता है कि जहाँ धुआं है वहाँ आग है। इसी प्रकार अन्य वस्तुओं एवं घटनाओं के संदर्भ में भी छात्रों द्वारा विश्लेषण प्रक्रिया का प्रयोग करके अवधारणाओं का निर्माण किया जाता है। तीसरा है तुलना द्वारा अवधारणा निर्माण, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन बाय कंपैरिजन। विभिन्न प्रकार की वस्तुओं की तुलना करके भी उनके संदर्भ में अवधारणा का निर्माण किया जाता है। इस अवधारणा का आधार वस्तु या व्यक्तियों के सामान्य गुण एवं विशेषताओं में समानता एवं असमानता होती है। जैसे केंचुआ, सर्प एवं छिपकली आदि जंतुओं के सामान्य गुण एवं विशेषताओं की तुलना की जाती है। जब इनमें समानता पाई जाती है तो इनके लिए एक निश्चित वर्ग का नाम दिया जाता है। वह सरीसृप वर्ग होता है। इस वर्ग का नाम सुनते ही उस वर्ग के जंतुओं के सामान्य गुणों का ज्ञान हो जाता है, क्योंकि इस वर्ग में उन्हीं जंतुओं को रखा जाता है जो उसकी विशेषता रखते हैं। इस प्रकार तुलना द्वारा द्वारा अवधारणा का निर्माण, अवधारणा का विकास संभव होता है। चौथा है पृथक्करण द्वारा अवधारणा निर्माण, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन बाय अब्स्ट्रैक्शन। इस प्रकार की अवधारणा में सामान्य विचारों को पृथक कर लिया जाता है। एक विशेष अवधारणा को जन्म मिलता है, जैसे खरगोश, भैंस, गाय एवं मानव के शिशुओं में पर्याप्त अंतर पाया जाता है तथा उनके खान पान एवं शारीरिक बनावट में पर्याप्त अंतर पाया जाता है, परंतु इन सभी की एक विशेषता पाई जाती है कि यह स्तनों के माध्यम से दूध पीते हैं। इसलिए इन शिशुओं की समस्त विशेषताओं को पृथक करते हुए एक विशेषता के आधार पर जो कि सभी में समान रूप से पाई जाती है, स्तनपायी वर्ग में रखा जाता है। इस प्रकार स्तनपायी वर्ग की अवधारणा का उदय पृथक्करण के माध्यम से हुआ है। पांचवा है सामान्य नियम संबंधी अवधारणा, जनरल लॉ रिलेटेड कॉन्सेप्ट।
सामान्य नियम संबंधी अवधारणा का विकास भी किसी एक सामान्य विशेषता के आधार पर हो जाता है। जैसे स्तनपायी, सरीसृप एवं पक्षी वर्ग के जंतुओं की अवधारणाओं का उदय एक सामान्य नियम के रूप में हुआ है। जैसे स्तनपायी वर्ग के जंतु स्तनों से दूध पीते हैं, सरीसृप वर्ग के जंतु रेंग कर चलते हैं तथा पक्षी वर्ग के जंतु उड़ते हैं। इसी प्रकार एक सामान्य नियम या विशेषता के आधार पर उक्त जंतुओं से संबंधित अवधारणाओं का उदय होता है। छठवां है तर्क एवं चिंतन द्वारा अवधारणा का निर्माण, concept formation by logic and thinking. सामान्य रूप से बालक जब किसी वस्तु के बारे में विचार करता है तो उसके संबंध में अवधारणा का उदय उसके तर्क एवं चिंतन से होता है। जैसे बालक अपने माता-पिता से पूछता है कि दिन रात क्यों होते हैं, इसका उत्तर जब तक वह सही रूप से प्राप्त नहीं कर लेता उसके तर्क एवं चिंतन की प्रक्रिया चलती रहती है। इस प्रक्रिया में अंतिम अवधारणा के विकास के रूप में बालक समझ जाता है कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, इसलिए सूर्य के सामने जो भाग होता है वहाँ दिन तथा शेष भाग में रात होती है। इस प्रकार अवधारणा का अवधारणाओं का निर्माण तर्क चिंतन के परिणाम स्वरूप होता है। सातवां है प्रमाण द्वारा अवधारणा का निर्माण, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन बाय एविडेंस। अनेक अवसरों पर बालकों को विद्वानों के विचारों को प्रमाण मानकर ही मस्तिष्क में अवधारणाओं का निर्माण करना पड़ता है। जैसे बालक ईश्वर के संबंध में यह मानता है कि वह सर्वत्र है तथा हमारी संपूर्ण गतिविधियों पर दृष्टि रखता है, इसलिए हमको सदैव अच्छे कार्य करने चाहिए। इसी प्रकार की अवधारणा का विकास बालक विद्वानों के विचार एवं धार्मिक तथ्यों के आधार पर अपने मस्तिष्क में करता है। आठवां है प्रयोग द्वारा अवधारणा का निर्माण, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन बाय एक्सपेरिमेंट। अनेक प्रकार के तथ्यों का ज्ञान हम पुस्तक एवं साहित्य के माध्यम से करते हैं। जब उन तथ्यों को प्रायोगिक एवं व्यवहारिक रूप से हम सिद्ध कर लेते हैं, सत्य सिद्ध करते हैं, तो हम उन तथ्यों को अवधारणा के रूप में स्वीकार करने लगते हैं। जैसे वर्षा जल संरक्षण से भूगर्भ के जल स्तर में वृद्धि होती है। इस तथ्य का प्रयोग जब हम व्यवहारिक रूप में करते हैं तथा गांवों में तालाबों के किनारे का जल स्तर अन्य स्थानों की अपेक्षाकृत अधिक ऊंचा होता है, तो इस तथ्य को अवधारणा के रूप में स्वीकार करते हुए इसका व्यवहारिक प्रयोग किया जाता है। उपरोक्त विवेचन से यह स्पष्ट हो जाता है कि अवधारणाओं का निर्माण, अवधारणाओं के निर्माण की प्रक्रिया विभिन्न मानसिक प्रक्रियाओं के आधार पर संपन्न होती है। इसमें विभिन्न प्रकार की कल्पना, तर्क, विद्वानों के विचार एवं घटनाओं का संयोग होता है। अवधारणाओं का निर्माण बालकों द्वारा अपनी भिन्न भिन्न योग्यताओं, क्षमताओं एवं रुचियों के अनुसार किया जाता है।
ये अवधारणा निर्माण की जो विशेषताएं हैं इनको मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।